Welcome to online study. आज की ऑनलाइन स्टडी में हम लोग पढ़ेंगे कॉम्बिनेशंस ऑफ कैपेसिटर, यानी कैपेसिटर को कितने तरीके से कनेक्ट किया जाता है। तो कैपेसिटर को कनेक्ट करने के दो मेथड होते हैं। फर्स्ट होगा कॉम्बिनेशन इन सीरीज़ और सेकंड होगा कॉम्बिनेशन इन पैरेलल। यानी कह लीजिए कि जब हम लोग कैपेसिटर को सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं तो उसकी कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या आती है और पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो क्या आती है। तो पहला हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन इन सीरीज़, ठीक है। पहला मतलब कि मेथड पढ़ेंगे कॉम्बिनेशन इन सीरीज़, मतलब कि कैपेसिटर को हम लोग सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे। तो चलिए हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे तीन कैपेसिटर लिया है और तीन कैपेसिटर को हमने किसमें कनेक्ट किया, सीरीज़ में। This is first capacitor, this is second and this is third capacitor, ठीक है। और इन तीनों कैपेसिटर को सीरीज़ में कनेक्ट करने के बाद एक बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ठीक है ना, जिसमें ये आपका क्या हो गया, पॉजिटिव टर्मिनल, और ये मतलब ये हाई पोटेंशियल पे और, और ये वाला टर्मिनल लो पोटेंशियल पे, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि जब हम ये लोग हम ये वोल्टेज अप्लाई करते हैं पोटेंशियल डिफरेंस, तो उस समय अगर हम इस कैपेसिटर की बात करें तो यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा V one is equals to Q upon C one. सबसे पहले एक चीज़ जानिए कि जब हम लोग सीरीज़ में कनेक्ट करते हैं ना कैपेसिटर को, तो चार्ज जो होता है वो सेम होता है, है ना। यानी कि इसमें जो चार्ज होगा वही इसमें होगा और इसमें होगा। चार्ज क्या होता है, सेम होता है, लेकिन तीनों कैपेसिटर के अक्रॉस जो वोल्टेज होता है, पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि जो वोल्टेज होता है वो आपका क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर सी वन है, चार्ज किया प्लस क्यू, भाई ये तो प्लेट दिखाया गया ना, ये पॉजिटिव प्लेट है इसलिए प्लस क्यू, और ये आपका क्या हो जाएगा नेगेटिव। इसी तरीके से ये प्लस क्यू और ये नेगेटिव क्यू। अब ये प्लस क्यू नेगेटिव क्यों आ रहा, क्यों आ रहा है तो आप लोग को पता होगा कि मतलब कि किस तरीके से है। तो ठीक है, वी वन अगर हम यहाँ से वी वन कैलकुलेट करें वोल्टेज, तो वोल्टेज क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन सी, लेकिन चूंकि यहाँ इसकी कैपेसिटर क्या सी वन है इसलिए हमने क्या करा सी वन लिखा है। सिमिलरली वी टू की बात करें तो चार्ज क्या है क्यू अपॉन, और अगर कैपेसिटेंस की वाली बात करें तो सी टू हो जाएगा। V three is equals to Q upon C three. यानी एक कंक्लूजन निकलता है कि in case of series combination Q is same, जो चार्ज होता है वो तो सब पे सेम होता है, बट वी इज वोल्टेज क्या होते हैं वो डिफरेंट होते हैं। इतनी बातें आपको क्लियर हो चुकी हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग मतलब इसमें रिलेशंस देखेंगे तो आपको पता होता है V one ratio V two ratio V three, ठीक है ना। तो हम चलिए देखते हैं वी वन की जगह हमने क्या रखा, मान लीजिए वी वन की जगह आप क्यू अपॉन आप कह लीजिए सी वन, फिर रेशियो कर दिया क्यू अपॉन सी टू, फिर क्यू अपॉन सी थ्री। अब सब में क्यू चार्ज सेम है तो ये क्या हो जाएगा, हट जाएगा, ठीक है। तो आपका रिमेनिंग क्या बच जाएगा, one upon C one ratio one upon C two ratio one upon C three. यानी अगर वोल्टेज और कैपेसिटेंस में अगर हम लोग रिलेशन देखें तो वोल्टेज और सी कैपेसिटर क्या होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू का रिलेशन यहाँ पे दिखाता है, ठीक है। अब हम देखेंगे कि जो हम वोल्टेज दे रहे हैं ना, ये वोल्टेज तीनों कैपेसिटर यानी कि जो तीनों कैपेसिटर के अलग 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 वोल्टेज हैं, उसका टोटल सम होता है। यानी कि capital V is equals to V one plus V two plus V three यानी कि ये वो, यही वोल्टेज तो तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो रही है ना तो तीनों का सम यानी कि तीनों का सम ही तो टोटल वोल्टेज आ जाएगा। तो V is equals to V one plus V two plus V three V three अब चूँकि वोल्टेज क्या है पूरे के लिए, यानी कि यही वोल्टेज सब में डिस्ट्रीब्यूट हो रही है तो इसके कारण जो आपका आ जाएगा Q upon C C क्या होगा? इक्विवेलेंट हो जाएगा, ठीक है ना? मतलब कि अगर हम लोग टोटल की निकालते हैं तो is equals to V one की अगर हम बात करें तो V one is equals to Q upon C one हमने करा है plus Q upon C two plus Q upon C three यहाँ से देख लीजिए। अब अगर हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखिए Q कॉमन ले लेंगे यहाँ से तो Q Q आपका क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा। कैसे कॉमन लेंगे? ये देखिए Q upon C is equals to Q one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. Q Q cancel हो गया तो one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. ये आपके सीरीज का कॉम्बिनेशन में किस तरीके से इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस की वैल्यू आती है वो चीज़ें दिखाई गई कि यहाँ पे तीन कैपेसिटर को हमने कनेक्ट किया गया, कनेक्ट किया है तो कैपेसिटेंस की वैल्यू क्या आ रही है, ठीक है। अब हम केवल टू कैपेसिटर की बात करते हैं, तीन कैपेसिटर की जगह अगर हम टू कैपेसिटर कनेक्ट करते हैं, <clears throat> ठीक है, और तो one upon C equivalent is equals to one upon C one plus one upon C two होगा। इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो सी इक्विवेलेंट फाइंड करेंगे तो C one C two upon C one plus C two हो जाएगा। इफ़ दोनों, अगर मान लीजिए दोनों कैपेसिटर की वैल्यू सेम है, यानी कि सी सी वन और सी टू दोनों की वैल्यू सी है, तो उस केस में अगर आप जब इस पे रखोगे सी वन और सी टू की जगह सी, तो सॉल्व करने के बाद जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस की वैल्यू आएगी सी अपॉन टू, है ना। तो ये था आपका सीरीज कॉम्बिनेशन और इसमें आपका कंडीशन था। नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर। जब हम लोग कैपेसिटर को, कई कैपेसिटर को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तब क्या होता है। तो ये देखिए मैंने क्या किया है कि पैरेलल में यहाँ से मान लीजिए ये नोड है, ठीक है, यहाँ से एक हमने कैपेसिटर लिया, यहाँ से एक कैपेसिटर लिया, यहाँ से एक कैपेसिटर लिया, और फिर हमने क्या किया, एक यहाँ पे भी एक नोड है और इसको हमने क्या कर दिया, एक वोल्टेज से कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ये कौन सा कॉम्बिनेशन हो गया, पैरेलल कॉम्बिनेशन हो गया। सीरीज पैरेलल वाला तो आप लोगों ने पढ़ा ही है कि किस तरीके से कनेक्ट करते हैं। तो अब हम एक चीज़ यहाँ पे बताना चाहेंगे कि अगर इस नोड पे देखें तो प्लस वी और यहाँ पे ज़ीरो, क्योंकि ये लोअर पोटेंशियल और इसको हमने ज़ीरो और ये आपका हायर पोटेंशियल है, ठीक है। तो सिचुएशन में आप देखेंगे कि अगर दो या उससे अधिक कैपेसिटर सेम टर्मिनल से जुड़े हैं तो आपका, यानी कि दो दो या उससे अधिक कैपेसिटर सेम टर्मिनल से जुड़े, यानी कि ये तीनों जो कैपेसिटर है वो किससे, सेम ही टर्मिनल से कनेक्टेड है ना, इसी से कनेक्टेड है ना तो इस कॉम्बिनेशन को क्या कहते हैं? पैरेलल कॉम्बिनेशन कहते हैं, ठीक है? और इस केस में मैं ये बताना चाहूँगी कि जो तीनों कैपेसिटर है ना, इन कैपेसिटर्स के क्रॉस जो वोल्टेज होगा, वो सेम होगा, क्योंकि वही वोल्टेज तो तीनों में आपकी जा रही है ना, एक ही पोटेंस एक ही से तो कनेक्टेड है तो यहाँ पे भी वी होगा मतलब वोल्टेज आपका सेम होगा। ये ध्यान रख लीजिएगा कि वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में वोल्टेज जो होगा, वो आपका सेम होगा, ठीक है ना? क्योंकि इसमें कैपेसिटर सेम टर्मिनल से जुड़े हुए हैं तो वी सेम होंगे बट क्यू यानी कि जो तीनों में चार्जेस फ्लो कर रही हैं ना, वो डिफरेंट होंगी, है ना? यानी कि तीनों, यानी कि इस कैपेसिटर के थ्रू इस कैपेसिटर के थ्रू इस कैपेसिटर के थ्रू जो चार्जेस फ्लो होंगी, वो डिफरेंट होंगी। तो अगर हम लोग Q1 की बात करें तो is equals to C one V है ना? ये Q1 की वैल्यू आ जाएगी Q2 की वैल्यू होगी C two V Q three की वैल्यू हो जाएगी सी थ्री वी ठीक है? तो इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ जाएगी, आ गई कि क्यू इज़ डिफरेंट तो अब अगर हम रिलेशन थोड़ा देखना चाहें Q one ratio Q two ratio Q three तो आपको पता है C one V ratio C two Y Q one Q two Q three की जगह रख दो। तो वोल्टेज सब में सेम है तो वो क्या होगा? वो रिप्लेस हो गया। तो C one ratio C two ratio C three है ना? अब हम लोग क्या करेंगे कि जब हमने वोल्टेज अप्लाई किया तो जो चार्ज फ्लो हो रहा है ना, वो तीनों मतलब कि तीनों कैपेसिटर के थ्रू फ्लो, तीनों कैपेसिटर के थ्रू थ्रू जो चार्ज है, उसके क्या होता है, एडिशन सम होंगे। तो Q is equals to यानी कि ये इक्विवेलेंट चार्ज हो गया ना, Q is equals to Q one plus Q two plus Q three, ये टोटल चार्ज हो गया। ठीक है, क्योंकि चार्ज क्या हो रहा है, चार्ज ही तो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है ना तीनों का, तीनों में, ठीक है। तो Q is equals to Q one plus Q two plus Q three. अब Q1 की जगह सी वन we रखो plus C two V plus C three V. यहाँ से अगर आप सेम क्या वोल्टेज तो सब में सेम है, तो वी हमने कॉमन करा C one plus C two plus C three, Q is equals to C V C bracket में C one plus C two plus C three, ये इक्वेशन फर्स्ट बना। अब अगर हम चाहें कि इन तीनों कैपेसिटर, इन तीनों कैपेसिटर की जगह अगर हम एक कैपेसिटर लेते हैं, ठीक है ना, तो उसे क्यू चार्ज देने पर उसकी प्लेटों के बीच वी पोटेंशियल डिफरेंस हो जाए, यानी कि उन तीनों की जगह एक कैपेसिटर लेते हैं, ठीक है ना। तो अगर हम इस, इसको क्या करेंगे, उसे क्यू चार्ज देने पर उसकी प्लेटों के बीच वी, यानी कि इन प्लेटों के बीच वी पोटेंशियल डिफरेंस हो, तो यह इक्विवेलेंट कैप, अब इस तरीके से कनेक्शन कर देंगे तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस हो जाएगा। तो इक्विवेलेंट कैपेसिटर कैपेसिटर इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंट कैपेसिटर होगा, और उस केस में कैपेसिटर की कैपेसिटेंस क्या होगी, सीई होगी, ठीक है। और क्यू टोटल क्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वी सी इक्विवेलेंट। अब इसकी जगह क्यू की जगह आप वी सी ई पुट कर दो, ठीक है। अगर हमने क्यू की जगह रख दिया C E V is equals to और बाकी ये वाला वैसे ही टर्म्स कॉपी कर लें, तो वी और ब्रैकेट में C one plus C two plus C three. अब यहाँ से voltage voltage V V cancel out हो जाएगा, तो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस की वैल्यू कितनी है, C one plus C two plus C three. यानी कि अगर पैरेलल में कनेक्ट करते हो तो इसमें क्या होंगे, कैपेसिटेंस सबके ऐड हो जाते हैं, ठीक है ना। Thank you.